देखिए सर, लास्ट क्लास के अंदर अभी तक हमने क्या-क्या कर लिया, अब ध्यान से देखिए क्या-क्या हो चुका है। तो हमने सबसे पहले cost reconciliation statement देखा कि कैसे कैसे पढ़ना है। इसमें हमने कॉस्ट अकाउंटेंट और दूसरा बताया। फिर अभी जो हम स्टार्ट करने जा रहे थे वो प्रॉफिट एज पर कौन सा था, cost sheet का प्रॉफिट दे रखा था। तो ऐसे क्वेश्चन में अगर profit as per cost sheet दे रखा हो तो हम सोचते किसके बारे में सर, फाइनेंस के बारे में, फाइनेंस के प्रॉफिट के बारे में सोचते हैं। फाइनेंस का प्रॉफिट प्लस तो हम भी प्लस, अदरवाइज माइनस। ये कुछ क्वेश्चंस और कुछ एक ये सारी चीज़ें की हैं। ये सारी चीज़ें हमने लास्ट क्लास के अंदर आपके सामने डिस्प्ले है, वो सारी चीज़ें आप कर चुके हैं। और ये होमवर्क में भी दिया था, तो होमवर्क वाले क्वेश्चंस ऑलरेडी अपलोड कर दिए, उसको वीडियो देख के कर लीजिएगा। बाकी नहीं किया है तो फिर मैं वैसे ही बता दूंगा, ठीक है ना। चलिए आज आगे भी क्वेश्चंस लगा दिए गए हैं। कितने क्वेश्चन है, ओ my गॉड, बहुत सारे क्वेश्चन, कोई बात नहीं। आज हम न्यू टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, जहाँ पे क्वेश्चन ख़त्म किया था यहीं से बढ़ते हैं आगे। कहाँ से बढ़ोगे सर? यहाँ से आ जाओ। अब आज का टॉपिक जो है वो है वेरी वेरी सिंपल। आज करेंगे प्रॉफिट एज पर फाइनेंस। जब आप प्रॉफिट एज पर फाइनेंस करते हो ऐसे सिचुएशन में आपको सोचना पड़ेगा, सोचना पता है किसके बारे में पड़ेगा सर, किसके बारे में सोचना पड़ेगा आपको ऐसे सिचुएशन में सोचना पड़ेगा आपको सर कॉस्ट के बारे में, यानी कॉस्ट के प्रॉफिट के बारे में सोचना है। अगर कॉस्ट का प्रॉफिट आपका, कॉस्ट का प्रॉफिट अगर आपका प्लस होता है तो हम भी प्लस करेंगे स्टेटमेंट में, माइनस होता है तो हम भी माइनस करेंगे। समझ रहे हो बात? तो सर ये समझ में कुछ कुछ आ तो रहा है, लेकिन कुछ एक आप एग्जाम्पल दोगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, है ना। बिना एग्जाम्पल के तो कहाँ बात बनेगी। तो आ जाइए सर, प्रॉफिट एज पर, अब स्टार्ट करेंगे फाइनेंस, finance account. जब कभी भी आपको profit as per finance account given हो, ऐसे सिचुएशन में हमें सोचना होगा सोचना होगा मतलब हम थिंक करेंगे। मेरा सिंपल सा कहना है कि हम क्या सोचेंगे, क्या थिंक करेंगे, उसकी बात करें। तो सर हम जो थिंक करेंगे वो ऑलवेज सोचेंगे, पता है किसके प्रॉफिट के बारे में सर? कॉस्ट प्रॉफिट के बारे में, ठीक है। मेरे कुछ सवाल के जवाब दीजिएगा अगर ये समझ में आया, ठीक है। मैंने आपके सामने एक फॉर्मेट बना लिया, लो जी सर लो, फॉर्मेट बन गया, लो जी लो, फॉर्मेट बन गया। ये लो, यहाँ प्लस यहाँ माइनस, ऊपर लिखा जाएगा cost reconciliation statement, यहाँ पर्टिकुलर फॉर्मेट में कोई बदलाव नहीं। यहाँ सबसे पहले लिखेंगे profit, profit as per finance, finance account, जो भी प्रॉफिट आएगा प्लस में आ जाएगा। लॉस वाला लास्ट क्लास में बताया था कि अगर लॉस होता है तो कहाँ चला जाता है, बस माइनस में। सोचने का तरीका वही रहता है, ठीक है। अब आगे देखते हैं सर, मैंने कहा, मैंने कहा डेप्रीशिएशन एक्सेस है इन कॉस्ट, समझिएगा बात को। मैंने कहा कि सर डेप्रीशिएशन एक्सेस है, कहाँ पे एक्सेस है? कॉस्ट। और आपको सोचना किसके बारे में है? अगर आप कॉस्ट का जो पी एंड एल बनाओगे वहाँ पे डेप्रीशिएशन ज़्यादा दिखाओगे तो उससे कॉस्ट के पी एंड एल पे क्या फ़र्क पड़ेगा, यानी कॉस्ट वाले प्रॉफिट पे क्या फ़र्क पड़ेगा, बढ़ जाएगा या घट जाएगा? जल्दी जवाब दें। आ, बहुत बच्चों के जवाब आ गया, अविका का जवाब आ गया सर माइनस, बिल्कुल सही जवाब। तो ये क्या होगा हमारा? माइनस, बिल्कुल क्लियर क्रिस्टल है, इसलिए मैंने एक दिन का गैप दिया टॉपिक मिक्स ना हो। सभी बच्चों ने लेस लेस जवाब दे दिया, ठीक है ना। ऐसे ही मैंने बोला प्रिलिमिनरी एक्सपेंस रिटर्न ऑफ, आप मुझे बताइए प्रिलिमिनरी एक्सपेंस कहाँ दिखाया जाता है? cost sheet में आता है या फिर फाइनेंस में या दोनों में? प्रिलिमिनरी एक्सपेंस कहाँ आता है बताइए। कॉस्ट का तो कभी भी प्रिलिमिनरी एक्सपेंस पार्ट ही नहीं होता, तो हमेशा किस में आता है हमारा? और प्रिलिमिनरी एक्सपेंस क्या है हमारे लिए? एक तरीके से खर्चा है, रिटर्न ऑफ करेंगे। तो अगर मैं फाइनेंस में खर्चा दिखा रहा हूं तो फाइनेंस का प्रॉफिट क्या आ रहा होगा? कम। यानी मैं कह सकता हूं कि प्रिलिमिनरी एक्सपेंस फाइनेंस में खर्चा माना गया है, लेकिन ये कॉस्ट में तो खर्चा आया ही नहीं होगा। और जब ये खर्चा कॉस्ट में नहीं आया होगा तो उसके प्रॉफिट पे क्या इंपैक्ट हुआ होगा? उसके प्रॉफिट का क्या इंपैक्ट हुआ होगा?
उसके प्रॉफिट पे क्या इंपैक्ट हुआ होगा? सोचिए। अगर मैं यहाँ पे लिख रहा हूं तो आप बड़े इत्मीनान से सोचिए, मुझे कोई जल्दी जाने की नहीं होती ना आने की होती। बताइए, अगर प्रिलिमिनरी एक्सपेंस सिर्फ फाइनेंस में है तो ये एक खर्चा है, और ये जो खर्चा है सर ये कॉस्ट में तो नहीं आया। अगर ये खर्चा कॉस्ट में नहीं आया होगा तो खर्चा कॉस्ट में कम दिखाने का मतलब ऐड होगा, इसलिए मैंने क्या कर दिया सर, ऐड कर दिया। सभी बच्चों ने लगभग सही जवाब दिया, ज्यादा होगा और इसे ऐड कर दिया। इसके बाद ध्यान दीजिए, वर्क ओवरहेड, ध्यान दीजिएगा, work overhead under recover, short में लिख दिया वर्क ओवरहेड अंडर रिकवर। सबसे पहले वर्क ओवरहेड किसके लिए बात किया जा रहा है, तो सर वर्क ओवरहेड ऐसे वर्ड तो कॉस्ट में लगाया जाता है। अब कॉस्ट के अंदर ये खर्चा अंडर रिकवर का मतलब बताया था कम है। अगर कॉस्ट में ये खर्चा कम है तो हमें किसके प्रॉफिट के बारे में सोचना है, हमें किसके प्रॉफिट के बारे में सोचना है, सामने है कॉस्ट के बारे में। और कॉस्ट के प्रॉफिट के बारे में जब सोचना है तो ऐसे सिचुएशन में आप बताइए, अगर कोई खर्चा कॉस्ट में कम दिखाएंगे तो क्या होगा सर, यहां पे सर ऐड हो जाएगा। क्या होगा सर, ऐड हो जाएगा। ठीक है, समझिएगा बात को। मैंने कहा closing stock excess in cost. अब इसका जवाब मैं आपसे जानना चाहता हूं, क्लोजिंग स्टॉक को क्या मान के हम करते थे सर, इनकम मान के करते थे। और मैंने बताया कि ये एक्सेस है, कहाँ एक्सेस है बताइए सर, कॉस्ट, बिल्कुल सही जवाब। अब आप मुझे ऐड या लेस बताइए, बहुत बच्चों ने जवाब दिया है तो मुझे समझ नहीं आ रहा, ये पुराने वाले पॉइंट के लिए था, इस वाले दोबारा से एक बार जवाब दे दीजिए, इस वाले पॉइंट में ऐड होगा या लेस होगा? क्लोजिंग स्टॉक एक इनकम है और ये इनकम कहाँ ज्यादा है, और कॉस्ट में इनकम ज्यादा का मतलब कॉस्ट का प्रॉफिट भी ज्यादा, तो प्लस होगा। भाई कुछ बच्चे निशांत और लीना ने लेस बताया, शायद आप लेट ज्वाइन हो पाए हो, ये क्या होगा, ऐड होगा। ठीक है, सेम अगर मैं बोलूं चलो ओपनिंग क्लोजिंग तो हो गया। सेम मैं बोलूं transfer fees credit, sir transfer TF कर दिया, फी क्रेडिट। अब ट्रांसफर फीस क्रेडिट का मतलब क्या है सर? ट्रांसफर फीस क्रेडिट का मतलब है ये फाइनेंस के अंदर इनकम होता है, हमेशा ये फाइनेंस का ही पार्ट होता है। तो अब फाइनेंस के अंदर इनकम है तो फाइनेंस का प्रॉफिट बढ़ गया होगा, लेकिन कॉस्ट का प्रॉफिट तो नहीं बढ़ा, तो इसका मतलब क्या होगा? माइनस। कुछ एक एग्जाम्पल लिखा मैंने, और फाइनली जब आंसर निकालोगे तो हेयर टोटल ये आ जाएगा और इधर टोटल ये आ जाएगा, और यहाँ क्या लिखेंगे sir? Profit, profit as per finance account, sorry finance का तो ले ही रहे हैं सर, तो profit as per sir cost, और ये आ गया। तो आप समझ पा रहे होगे कि बैलेंस एज पर या प्रॉफिट एज पर कॉस्ट हो चाहे फाइनेंस हो, करना बड़ा आसान है, आपको समझना होगा बस, ठीक है। ट्रांसफर फी का सुप्रिया ने लेस जवाब दिया, लेस नहीं होगा। ट्रांसफर फीस होता है इनकम, और इनकम फाइनेंस का पार्ट होता है, ये फाइनेंस में ही जाता है सिर्फ। तो अगर ये इनकम सिर्फ फाइनेंस में है तो कॉस्ट में तो इनकम आ नहीं पाई ना, तो कॉस्ट में इनकम नहीं आई तो उसका प्रॉफिट कम आ गया होगा, तो इसलिए लेस। हाँ लेस मेरे, मेरे दिमाग से गलत निकल दिया, ऐड होगा, लेस ही तो होगा, सही तो बोला, लेस होगा, ठीक है। क्या सभी बच्चों को जहाँ तक मैंने पॉइंट्स बताए आपको पूरा विजुअल हो रहा होगा बोर्ड पे, जहाँ तक पॉइंट बताए हैं हर एक बात क्लियर है तो एक इसके ऊपर सवाल हो जाए, क्योंकि मैंने क्या बोला, अगर प्रॉफिट एज पर फाइनेंस होगा तो सोचना किसके बारे में साहब, कॉस्ट। सर एक बार डेप्रीशिएशन वाला पॉइंट बता दो। ओके, मैंने कहा कि डेप्रीशिएशन एक्सेस दिखा रखा है, एक्सेस मतलब होता है एक्स्ट्रा, तो डेप्रीशिएशन मैंने एक्स्ट्रा दिखा रखा है कॉस्टिंग में, तो डेप्रीशिएशन एक टाइप का खर्चा है, अगर आप खर्चे को कॉस्ट में ज्यादा दिखाओगे तो प्रॉफिट तो कम ही होगा, तो इसलिए माइनस में चला गया। ठीक है सर, ठीक है। चलिए एक सवाल लेके आते हैं आपके लिए, पेज नंबर वन से पेज नंबर चौदह पे लेके आना पड़ेगा ना, ये सवाल पहले लग गया है, आ जाइए यहाँ, करा जाए ये सवाल सर, बिल्कुल किया जाए। चलिए सर, प्लस और माइनस, यही करेंगे हम। यहाँ पर्टिकुलर, यहाँ cost reconciliation statement. आपने एग्जाम में नहीं लिखना cost reconciliation statement शॉर्ट में, पूरा पूरा लिखना है आपको, इस बात का ध्यान रखिएगा। आप किस प्रॉफिट की बात कर रहे हैं, कौन सा पॉइंट है कोमल, एक बार बता देना, मैं अभी बता दूंगा। चलिए पॉइंट पे क्वेश्चन पे आ जाते हैं। क्वेश्चन कहता है net profit manufacturing company limited appear, आपका नेट प्रॉफिट कहता है net profit manufacturing as per finance. समझ में आ रही है बात आपको? तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, profit, profit as per finance. Sir बता दीजिए प्रॉफिट एज पर फाइनेंस क्या है, 64,377, ठीक है। Year ended, the cost book however show a profit, ये यानी कॉस्ट बुक ये शो कर रहा है, यानी ऐसे सवाल हमारे एग्जाम में नहीं पूछे जाते। क्यों नहीं पूछे जाते? क्योंकि आपको पहले से ही पता है कि आपका आंसर जो आएगा वो कितना आएगा आपका 86200। हालांकि यहाँ आंसर नहीं दे रखा, लेकिन पहले से ही पता है। जब आपको दोनों प्रॉफिट दे दे, हम सिर्फ प्रैक्टिस के लिए कर रहे हैं ये, तो हमें फाइनेंस का प्रॉफिट मिल गया, इसको इग्नोर करके चलेंगे। क्या क्या ऐसा था जिससे डिफरेंस आ रहा है? कहता है work overhead under recover in cost. तो वर्क ओवरहेड, अब बताओ वर्क ओवरहेड अंडर रिकवर, तो सबसे पहले वर्क ओवरहेड एक खर्चा है, अंडर रिकवर का मतलब कम होता है, और कॉस्ट में अगर हमने खर्चा कम दिखाया तो कॉस्ट के प्रॉफिट पे क्या फर्क पड़ेगा? तो सर कॉस्ट के प्रॉफिट पे क्या फर्क पड़ेगा? प्लस हो जाएगा 560। ठीक है, पहला पॉइंट क्लियर हर बच्चे को, ठीक है, फर्स्ट पॉइंट क्लियर। आगे देखते हैं, admin overhead over recover in cost. तो sir admin overhead, admin overhead यहां ओवर है, अब जवाब दीजिए मुझे, एडमिन ओवरहेड ओवर है, इसका मतलब एडमिन ओवरहेड ज्यादा दिखाया गया है, और एक एडमिन ओवरहेड क्या है, खर्चा, और खर्चा कहाँ ज्यादा दिखा रहे हो, कॉस्ट में, तो और प्रॉफिट भी कॉस्ट का ही सोचना है, तो क्या होगा उसका प्रॉफिट माइनस हो जाएगा। तो कितना आसान चैप्टर है ये, 15-18 नंबर का आ जाए तो मजे हैं बस। लेकिन मैं सीरियसली बोलूँ, जो बच्चे इसको स्टार्टिंग से नहीं करते, सबसे बड़ा सरदर्द यही बनता है बच्चों के लिए।
और साथ के साथ कर लोगे, ध्यान रखोगे अपने, जैसे जैसे मैं पढ़ाता जा रहा हूँ वीडियो के साथ साथ नोट बनाते जाओगे तो ध्यान रखना, दिक्कत ही नहीं आएगी। नहीं तो फिर लास्ट में बोलोगे सर रिवीजन कर लें। अब ऑनलाइन क्लास में एक है, रिवीजन आप सौ बार कर लो कोई फर्क नहीं पड़ता, एक बेनिफिट मिलता है। लेकिन आप हमेशा याद रखना, एक ही बार पढ़ो और पक्का पढ़ के खत्म करो। अगर आपके पास वीडियो है तो आप बिल्कुल भी रिलैक्स मत हो कि हम जब मर्जी फिर से देख सकते हैं, और वो जब मर्जी एग्जाम के बाद आता है, एग्जाम से पहले तो नहीं आता, इस बात का ध्यान रखना। कहता है डेप्रीशिएशन चार्ज इन फाइनेंस और डेप्रीशिएशन चार्ज इन कॉस्ट। भैया हमने फाइनेंस में तो इतना डेप दिखाया और कॉस्ट में इतना दिखाया, इसका मतलब सर डेप्रीशिएशन कॉस्ट में ज्यादा दिखा रखा है। तो कितना दिखा रखा है डेप्रीशिएशन कॉस्ट में ज्यादा? छह सौ पचास रुपए कॉस्ट में डेप्रीशिएशन ज्यादा है, और डेप्रीशिएशन एक खर्चा है और उस खर्चे को कॉस्ट में ज्यादा दिखा रखा है, तो आप बताओ क्या होगा? डेप्रीशिएशन ओवर रिकवर कह सकते हैं। तो ये सही जवाब माइनस, समझ रहे हो? चलिए लेस होगा। Interest on investment not include in cost, तो इंटरेस्ट मिलता है, तो interest on investment, interest on investment. आप मुझे सिंपल सी बात बताइए, अगर इंटरेस्ट है और आपकी इनकम है, है ना, मान गए ना इनकम है, लेकिन इनकम फाइनेंस की है, क्योंकि इंटरेस्ट तो कभी कॉस्ट का पार्ट ही नहीं होता, पहली क्लास में बताया था। तो ये किसका है? फाइनेंस का है, तो कॉस्ट में तो था ही नहीं ये इनकम, तो उसकी वजह से कॉस्ट में अगर इनकम नहीं लिखा गया तो कॉस्ट का प्रॉफिट क्या आ रहा होगा? कम आ रहा होगा, दैट इज चार। सिंपल लॉजिक लगाना है आपको। Loss due to obsolescence charge in finance, कहता है भैया एक ऐसा लॉस था ड्यू टू एब्सोलेंस। एब्सोलेंस क्या होता है हमारा? एब्सोलेंस होता है हमारा टूट फूट हो गया, कुछ दिक्कत आ गया, फूक गया जिसे आप बोलते हो, खराब हो गया जिसे बोलते हो वो, ठीक है। तो लॉस ड्यू टू एब्सोलेंस, अब फाइनेंस में ये खर्चा दिखा रखा है भैया अट्ठाईस सौ पचास, तो ये खर्चा तो हमारे कॉस्ट में, और खर्चा कॉस्ट में नहीं है मतलब प्रॉफिट बढ़ जाएगा। आपने जवाब दे दिया सर प्रॉफिट बढ़ जाएगा, तो अट्ठाईस सौ पचास। Income tax provide in finance account. अब सर इनकम टैक्स को, वैसे तो इनकम टैक्स ड्राइंग होता है, लेकिन अभी थोड़े पल के लिए कॉस्टिंग में आप एज अ खर्चा समझ लो, तो इनकम टैक्स फाइनेंस में दिखा रखा है। अगर आपने इनकम टैक्स फाइनेंस में दिखा रखा है तो खर्चा दिखा रखा है फाइनेंस में, लेकिन कॉस्ट में तो ये खर्चा आया नहीं भाई साहब, तो कॉस्ट के प्रॉफिट में क्या फर्क पड़ेगा बताओ, क्या फर्क पड़ेगा? इनकम टैक्स समझ में आई मैंने क्या बोला बात, कि ये एक खर्चा फाइनेंस में दिखाया और कॉस्ट में नहीं दिखाया, तो उससे कॉस्ट के प्रॉफिट पे क्या फर्क पड़ेगा? ऐड हो जाएगा बीस हजार एक सौ पचास। Bank interest transfer fee in the finance book, अभी मैंने बताया था ट्रांसफर फी इनकम होता है, ठीक है ना, तो बैंक इंटरेस्ट या ट्रांसफर फी फाइनेंस में आ गया है, या फिर ट्रांसफर फी फाइनेंस में आ चुका है। अगर आप कहते हो सर फाइनेंस में आ चुका है तो फाइनेंस की तो इनकम हो गई है, लेकिन कॉस्ट में तो आया ही नहीं है, तो कॉस्ट में जब इनकम नहीं लिखोगे तो प्रॉफिट पे तो क्या होगा, माइनस हो जाएगा sir. Store adjustment credit in the finance book, store adjustment, तो store adjustment sir, store adjustment हमने क्रेडिट कर दिया, कहां करा आपने क्रेडिट सर? फाइनेंस में, तो क्रेडिट किया तो इनकम ही है, लेकिन कॉस्ट में नहीं आता ये, तो कॉस्ट में अगेन इनकम नहीं आ पाया, तो ये आ गया हमारा दो सौ सैंतीस रुपए अगेन माइनस में। अगला कहता है loss due to depreciation in stock value change in financial account. भैया sorry charges in the financial account, तो एक लॉस ड्यू टू डेप्रिसिएशन हो गया हमारा स्टॉक के ऊपर, वैल्यूएशन जब स्टॉक का वैल्यू लगाया हमने, और इसको कहाँ चार्ज किया गया, तो एक तरीके से लॉस तो खर्चा ही है ना, लॉस तो खर्चा ही है, लॉस ड्यू टू डेप्रिसिएशन। तो सर ये खर्चा आपने सिर्फ और सिर्फ ओनली एंड ओनली कहाँ दिखाया है, फाइनेंस, तो कॉस्ट में ही खर्चा नहीं आया, तो कॉस्ट का प्रॉफिट पे इंपैक्ट पड़ रहा होगा, क्या हो रहा होगा, बढ़ रहा होगा, कितने से, तीन सौ पिछहत्तर। तो आंसर पहले से दे रखा है, लेकिन फिर भी हमें ये पता तो चले कि भैया हम सही सीख रहे हैं या गलत सीख रहे हैं या तुक्का मार रहे हैं। चलो चेक करते हैं। हाँ, कॉस्ट के प्रॉफिट के बारे में देखना, इंटरेस्ट, ये वाला इंटरेस्ट, इंटरेस्ट फाइनेंस में आया तो फाइनेंस का प्रॉफिट है, तो कॉस्ट में तो नहीं होगा ना ये इनका, तो कॉस्ट तो माइनस में रह गया। देखो अभी आपको ना ये चैप्टर बड़ा आसान लगेगा, मैं गारंटी लेता हूं इस बात की, ये चैप्टर आपको बड़ा आसान लगेगा, मैं गारंटी लेता हूं इस बात का। लेकिन एग्जाम में कई बार बच्चे इस चैप्टर को बड़ा मुश्किल समझ लेते हैं, ये भी मैं गारंटी लेता हूं। फर्क ये है कि ये चैप्टर आसान इसलिए है क्योंकि आप साथ के साथ पढ़ रहे हो और मैं साथ के साथ समझाता जा रहा हूँ, कोई दौड़ भाग है नहीं। एग्जाम टाइम पे क्या चलता है आपका कि दस घंटे देख लिया, बीस घंटे देख लिया, मतलब कि छः छः घंटे की वीडियो लगा ली और नोट नहीं किया, सिर्फ टू एक्स पे भगा रहे हैं, भगा रहे हैं, भगा रहे हैं, फायदा कुछ नहीं है उसका। फिर भूल जाते हो, फिर बोलते हो सर ये चैप्टर टफ है हमारे लिए तो। हाँ सही आ रहा है, यानी कामयाब हो गए हम।
यहाँ क्या आएगा सर? प्रॉफिट एज पर, अब आएगा कॉस्ट, तो ये आ गया eight six two double zero, eight six two double zero. बिल्कुल सभी ने जवाब दे दिया। मानसी आपने शायद एडलेस गलत किया या सही बताया? सही बताया, टोटल सही बताया, यस। समझ में आ रहा है दोनों? यानी अब ये दो कॉन्सेप्ट हो गए हैं, एक हो गया था प्रॉफिट एज पर फाइनेंस और एक हो गया profit as per cost. Starting कहां से हुआ? जहां से भी स्टार्टिंग होगा हमें सोचना होगा उसके अपोजिट के बारे में, है ना।